मेरे सभी किसान भाइयों को नमस्कार। मेरा नाम है नितेश जैन और आप सबका स्वागत करता हूं मैं Anaaj के इस ऑफिशियल YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे Adama कंपनी की Blasil दवाई के बारे में। जी हां दोस्तों, Blasil दवाई के बारे में इस वीडियो के माध्यम से आपको इस दवाई की तमाम तरह की उपयोगिता हम बताएंगे, इसके टेक्निकल नाम के बारे में जानकारी देंगे और साथ ही साथ में दोस्तों इसकी डोज के बारे में भी बताएंगे कि कितनी मात्रा में आपको Blasil दवाई लेनी है, कितने एकड़ पानी के साथ में इसका, कितनी एकड़ जमीन में इसको करना है, कितने लीटर पानी के साथ में इसका घोल बनाना है और कितनी कौन-कौन सी फसल में आप इसको कर सकते हैं, कौन सी फसल में आपको इसको नहीं करना है। ये सारी जानकारियां देंगे दोस्तों वीडियो के मध्य में, महत्वपूर्ण बातों के हिस्से में। और वीडियो के अंत में आपको Blasil दवाई करते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए उन सब के बारे में भी जानकारी देंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ में और अभी तक भी अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आपको जानकारी देते हैं कि ये Blasil दवाई आपको कौन-कौन सी फसल में उपयोग में लेनी है। या दोस्तों मुख्य रूप से धान यानी कि चावल में ही आपको ये दवाई उपयोग में लेनी है। क्यों लेनी है दोस्तों? क्योंकि इसका टेक्निकल नाम है PROCHLORAZ 23.5% डब्ल्यू डब्ल्यू और TRYCYLOZOLE 20% डब्ल्यू डब्ल्यू एस ई फॉर्मुलेशन में दोस्तों ये मौजूद है दवाई। इसी वजह से आपको सिर्फ और सिर्फ धान में यानी कि चावल में ही ये उपयोग में लेनी है, क्योंकि ये fungicide मात्र चावल में ही उपयोग में आता है। और दोस्तों अगर बात करें इसकी डोज की तो 400 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आपको ये दवाई उपयोग में लेनी है, यानी कि एक एकड़ में आपको 10 स्प्रे टैंक लगाने हैं और एक टैंक में आपको 40 एम एल Blasil दवाई लेनी है। तो 40 एम एल पर स्प्रे टैंक के हिसाब से अगर हम बात करते हैं तो 400 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से ये डोज ऑटोमेटिक ही हो जाता है। बताई गई डोज के हिसाब से दोस्तों काम में लेनी है। आप अन्य fungicide या अन्य कोई भी तरह का बैक्टीरियासाइड इसमें मिला सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण बातों की। जी हाँ दोस्तों, ये ब्लास्ट रोग की रोकथाम के लिए प्रयोग होता है, क्योंकि धान की खेती में सबसे ज्यादा अगर कोई चीज परेशान करती है तो वो करती है ब्लास्ट। ब्लास्ट चाहे नेक ब्लास्ट हो, रूट ब्लास्ट हो, लीफ ब्लास्ट हो, स्टेम ब्लास्ट हो या किसी भी तरह का ब्लास्ट हो, वो ब्लास्ट जो भी अगर धान में किसी भी समय आता हो उसमें आप Blasil दवाई डालिए और बहुत ही जबरदस्त उसका आपको परिणाम देखने को मिलेगा।
ये चावल में लीफ ब्लास्ट के नियंत्रण के लिए एक सुपर ब्लास्टिकसाइड है। ये अपनी बेहतर रोग नियंत्रण गतिविधि के साथ किसान को मन की शांति प्रदान करता है। लीफ ब्लास्ट के लिए जोरदार है। ये दो प्रभावी सक्रिय अवयवों की ताकत को जोड़ती है ताकि लंबी अवधि के लिए ब्लास्ट का बेहतर नियंत्रण प्रदान किया जा सके। क्योंकि दोस्तों इसमें दो टेक्निकल है तो इसलिए और ज्यादा इफेक्टिव तरीके से ये काम करके देता है। ये झिल्लियों में एग्रोस्टेरॉल जैव संश्लेषण का निषेध करता है। जी हाँ दोस्तों, ये जो झिल्लियां होती है धान की, उसमें ये एग्रोस्टेरॉल जैव संश्लेषण को हटाता है, उसका निषेध करता है। और दोस्तों ये कवक कोशिका भित्ति में मेलेनिन संश्लेषण का निषेध करता है। दवाई, क्योंकि ये सिस्टमिक fungicide है, दवाई आप पत्तों पे डालें, पेड़ पे डालें, जड़ पे डालें, पत्तों द्वारा अवशोषित होती है और पूरे पौधे में ऑटोमेटिक फैल जाती है दवाई, इसीलिए बहुत अच्छा काम करके देती है। ये दाने में बेहतर अनाज भरता है और उच्च अनाज गुणवत्ता प्रदान करता है। मतलब जो धान का दाना आता है उसमें जो चावल जो अंदर बन रहा होता है उसमें दूध पूरा बनता है और इसी वजह से दाना बहुत मोटा आता है और दाना भद्दा भी नहीं पड़ता, मतलब काला भी नहीं पड़ता, भूरा भी नहीं पड़ता, दाना बहुत अच्छा निकल कर आता है दोस्तों। दाने में पोच नहीं रहती। ये नई एआई प्रतिरोध प्रबंधन के लिए उपयुक्त है। बेहतर परिणामों के लिए आपको चिपको सर्फेक्टेंट का इस्तेमाल करना ही है, एडजुवेंट का इस्तेमाल करना ही है। कुल मिला के अगर मैं दोस्तों ये कहूँ कि धान में किसी भी तरह का ब्लास्ट हो तो आप अगर Blasil दवाई का उपयोग करते हैं तो आपको परिणाम बेहद ही शानदार देखने को मिलेंगे, पैदावार में भी फर्क पड़ेगा और पौधे की रोग प्रतिरोधक शक्ति भी बढ़ेगी, पौधे की क्वालिटी भी बढ़ेगी। तो इसलिए धान की जो धान में जब गरडा निकलेगा तो उसकी चमक भी बहुत अच्छी होगी, उसमें पोचा दाना नहीं रहेगा, उसमें कहीं भी दाग धब्बा नहीं रहेगा, इसलिए बाजार में भी आपको रेट बहुत अच्छी मिलेगी धान की। और दोस्तों ये थी महत्वपूर्ण जानकारी। अब आपको बता देते हैं कि ये हमने स्लाइड्स रखी है, लेकिन ये Blasil दवाई के लिए नहीं है, ये सिर्फ आपको ये जानने के लिए है कि कौन सा रोग का किस तरह का नाम होता है, क्योंकि हम वीडियो के बीच-बीच में आपको अलग-अलग तरह के नाम बताते हैं कि साहब अल्टरनेरिया लीफ स्पॉट हो गया या लीफ ब्लाइट हो गया, कोमल फफूंदी हो गई, खस्ता फफूंदी हो गई, तो ये दिखती किस तरीके से है, इसलिए हमने ये स्लाइड बीच में जोड़ी है हर वीडियो के बीच में। और दोस्तों अब जानकारी दे देते हैं आपको सावधानियों की। सावधानी रखना बेहद जरूरी है दोस्तों, क्योंकि सावधानी हटी दुर्घटना घटी। या दोस्तों बच्चों को आपको दवाई की पहुंच से दूर रखना है, जितना हो सके आपको खाली पेट कभी भी दवाई का स्प्रे करने नहीं जाना है। अच्छा सा आहार लेकर, भोजन लेकर ही आपको दवाई का स्प्रे करने जाना है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है दोस्तों कि आपको कभी भी जब भी आप दवाई का इस्तेमाल करने लगें तो अच्छे से इसको हिलाकर फिर ही उसका घोल बनाना है। और कभी भी आपको बेहतर परिणामों के लिए हमेशा नैपसेक स्प्रे पंप और फ्लैट फैन नोजल का ही प्रयोग करना है। ज़्यादा गर्मी में और ज़्यादा बारिश में आपको दवाई नहीं करनी है। सुबह के समय पर्याप्त नमी में, ठंडे मौसम में, ठंडे वातावरण में आपको दवाई का स्प्रे करना है। और दोस्तों, भूखे पेट आपको कभी भी दवाई का उपयोग तो करना ही नहीं है। और जब दवाई पूरी तरीके से खत्म हो जाए तो खाली बॉटल, खाली डब्बा, खाली कट्टा या खाली कुछ भी बचता है, उसको आपको पूरी तरीके से नष्ट करके जमीन में गड्ढा खोद कर गाड़ देना है। अन्य किसी भी उपयोग में उसको नहीं लेना है, चाहे पैकिंग कितनी ही अच्छी क्यों ना हो। और हवा से विपरीत दिशा में आपको कभी भी स्प्रे नहीं करना है दोस्तों। जिस दिशा में हवा बह रही हो उसी दिशा में आपको स्प्रे करना है। और मधुमक्खी पालन वाले क्षेत्र में, मछली पालन वाले क्षेत्र में भी आपको दवाई का सावधानी पूर्वक इस्तेमाल करना है ताकि उन पर कोई भी हानि नहीं हो। तो दोस्तों, आशा करते हैं ये सारी ध्यान, ये सारी चीजें आप बनाए रखेंगे। और आपको अगर इस वीडियो को जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक आप जरूर कर लीजिए और दूसरे किसान भाइयों के साथ में जरूर इस वीडियो को शेयर करना है, क्योंकि आने वाला वीडियो है इससे भी जबरदस्त, उसका नाम है दोस्तों मेन सुल। जी हाँ दोस्तों, मेन सुल के बारे में हम आने वाला वीडियो लाने वाले हैं और विस्तार से और व्यापक रूप से आपको इसकी जानकारी देंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ में। और अगर आपको इस वीडियो से जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो से वैल्यू मिलती हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबाइए दोस्तों, ताकि आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे। दोस्तों नमस्कार।